आएए देखते हैं इंवेस्टर को किसमें ज्यादा कमाने को मिला ये शेर में या निफ्टी फ्टी इंडेक्स में 1-1-2014 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था छे साल बाद 1-1-1-2020 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था लोगडाउन में जब लोईस्ट पॉइंट पर मार्केट थी तभी 23rd मार्च को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था और अभी शेर प्राइस है और इंडेक्स है अगर हमें Nifty के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे स्टोक में चार बाते होनी चाहिए एक लंबी अउधी में शेर प्राइस बढ़ती रहनी चाहिए दो जब मार्केट में बड़ा फोल आता है तो हमारा स्टोक ज्यादा नहीं गिरना चाहिए Nifty के मुकाबले तीन जैसे ही मार्केट रिकवर होती है हमारा स्टोक तेजी से रिकवर भी करना चाहिए Nifty के मुकाबले चार, हमारा शेर अपने सेक्टर का टॉप शेर होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि ये शेर Nifty से बेटर है या नहीं यानि कि पहले तीन पॉइंट्स इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको सेक्टर का टॉप शेर चुनना है तो उस वीडियो की लिंक description में दी गई है 1-1-2014 को 1 लाग रुपए इस शेर में invest किये 6 साल बाद इस शेर में invest किये हुए 1 लाग रुपए हो गए मार्च में इस investment की value हो गई और current share investment की value है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपए nifty fifty shares में invest किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन वह 1 लाग रुपे हो गए मार्च 2020 में उस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और अभी की वेल्यू है 1st point में निफ्टी हार गया 2nd point में निफ्टी जित गया 3rd point में निफ्टी हार गया एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए के ये शेर और निफ्टी का इंडेक्स जैसे पिछले 7 सालों में चले है वैसे ही अगर अगले 7 सालों तक चले तो उनकी वेल्यू कहां पहुँचेगी 2020 में किसका परफॉर्मस बेटर रहा ये शेर का या निफ्टी का ये है पिछले एक महिने का रिटर ये है दो महिने का रिटर ये है तीन महिने का रिटर ये है छे महिने का रिटर और ये है पिछले नव महिने का रिटर तो देखिए दोस्तों इस स्टोक ने निफ्टी को कैसे आउट परफॉर्म किया है दोस्तों हमें ऐसे स्टॉक में ही इन्वेस्ट करना है जो निफ्टी फिफ्टी के दिगज स्टॉक के मुकाबले ज्यादा रिटर्न दे तेंक यू